नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। डीएलएड फोर्थ सेमेस्टर दिसंबर 2022 आपके एग्जाम हो रहे हैं। इससे पहले हिंदी का पेपर का सॉल्यूशन देखा था, यदि नहीं देखा हो साइड में बटन पिछला वाला वीडियो मिल जाएगा। फोर्थ सेमेस्टर सप्तम प्रश्न पत्र इंग्लिश का पेपर का सॉल्यूशन देखेंगे दिसंबर 2022 एग्जाम के लिए। सबसे पहला प्रश्न बहुविकल्पीय, which one of the following methods of teaching English is also known as classical methods of teaching English. Marathon class में कराया था हमने इसको, देखिए ये मैराथन क्लास का स्क्रीनशॉट है। नौ दिन पहले हमने मैराथन इंग्लिश की करा दी थी, इसीलिए कहा था उसको देख लीजिएगा। इसी में देखिए सबसे पहला जो हमने पढ़ाया था ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड, ब्रैकेट में देखिए क्या लिखा हुआ है, क्लासिकल मेथड। इसी ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड को क्लासिकल मेथड के नाम से जाना जाता है। वही प्रश्न में पूछा गया है कि classical method of teaching English किसे कहते हैं, तो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड को कहते हैं। सबसे पहला ही हमने स्टार्ट ही ग्रामर ट्रांसलेशन से किया था, तो गलत करने का कोई सवाल ही नहीं उठता। दूसरा प्रश्न, the substitution able method adopted by. अच्छा एक चीज हम आपको बताएं, यही सेम क्वेश्चन हमने आपके मॉडल पेपर में भी रखा था। ये देखिए मॉडल पेपर हमने कराया था तीन दिन पहले, और इस मॉडल पेपर में देखिए दूसरे नंबर पे क्वेश्चन क्या है, दूसरे नंबर पे है classical method is also known as, answer क्या है, ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड। तो हमारे मॉडल पेपर भी क्वेश्चन फंसा देते हैं, तो ये हमने मॉडल पेपर कराया था। दूसरा प्रश्न देखते हैं, the substitution able method adopted by. ये क्वेश्चन एक्चुअल में प्रीवियस ईयर से एकदम एग्जैक्ट उठा करके रख दिया है हमने। आपको जितने भी फोर्थ सेमेस्टर के एमसीक्यू थे वो एक साथ कराए थे, अभी नहीं कराए थे, मतलब लेटेस्ट में पहले कराए थे, वो अगर आप देख करके गए होंगे तो देखिए उनचास नंबर पर आपको यहाँ पर देखने को क्वेश्चन वही मिल रहा है, the substitution table method was adopted by. Side में देखिए लिखा भी हुआ है, ये सेम क्वेश्चन 2017 में पूछा गया था, और ये आंसर क्या हो जाएगा, एच ई पाल्मर करके आपका यहाँ पर हो जाएगा, आंसर आपका बी वाला हो जाएगा। इसीलिए मैंने स्पेशली जितने भी कल वीडियो थे उनमें सभी में इंग्लिश की प्लेलिस्ट दे दी थी, ताकि आप जो पहले चीज़ें कराई हुई हैं उनको भी अवश्य देख लें, जिसमें एमसीक्यू और वन लाइनर दो चीज़ों पर मेन फोकस था, और तीसरा मैराथन क्लास, ये तीन चीज़ें बस आपको देखने के लिए मैंने कही थी। एच ई पाल्मर आंसर हो जाएगा जो कि यहाँ पर हो जाएगा। अगला question, communicative approach improved your. Same question ये वाला भी हमने देखिए कराया था, इसी का ये फोर्थ सेमेस्टर के हमने जब कराए थे 63 इंग्लिश एमसीक्यू करके, इसी में ही देखेंगे सब्स्टिट्यूशन टेबल मेथड वाला ये हमने दिखा दिया। अच्छा ये नहीं, इसके बाद वाला क्वेश्चन आपको रिपीट देखने को मिलेगा, इसमें तो आप डायरेक्ट पढ़ के भी समझ सकते हैं। कम्युनिकेशन अप्रोच जो होता है, मतलब बातचीत जो की जाती है, कम्युनिकेशन का मतलब यही तो होता है। तो ये आपकी किस चीज़ को इम्प्रूव्ड करता है, इम्प्रूव करता है किसको, आपकी राइटिंग स्किल को। क्या बोलने बातचीत करने से क्या आपकी राइटिंग स्किल अच्छी होगी? कभी नहीं होगी, पहला ऑप्शन कट जाएगा। लेक्चर स्किल और प्रोनाउंसिएशन स्किल, तो सबसे बेस्ट है प्रोनाउंसिएशन स्किल, जब आप ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेशन करते हैं इसी में आपका हेल्प मिलती है, तो थर्ड वाला ऑप्शन सबसे बेस्ट होगा। चौथा प्रश्न देखते हैं।
एडजेक्टिव ऑफ डिफर is, हाँ ये वाला क्वेश्चन था, सेम एग्जैक्ट वही प्रीवियस ईयर का उठाकर देखिए, एडजेक्टिव ऑफ डिफर is. ये जब हमने क्वेश्चन कराया था ना आपको, इसी एमसीक्यू में ही कराया था, तो हमने आपको ये कहा था कि 2017 में इन्होंने सक्सेस का एडजेक्टिव पूछा था। देखिए यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं ना स्क्रीनशॉट में रेड कलर से लिखा हुआ, ये वीडियो में यहाँ लिख करके बताया था कि 2017 में इन्होंने सक्सेस जो है उससे पूछा था कि इसका एडजेक्टिव क्या होगा, और ये जो एडजेक्टिव ऑफ डिफर है ये इन्होंने एक्चुअल में 2018 में पूछा था। तो मेरा कहने का मतलब ये था कि हर साल ये खाली शब्दों को बदल देते हैं और एक नया शब्द पूछ लेते हैं, पर एडजेक्टिव से क्वेश्चन ऐसे बनते हैं। तो इन्होंने आपकी क्या किया 2023 में, इन्होंने क्वेश्चन का ऑब्जेक्टिव में कुछ बदला ही नहीं, एज it is उठा करके वही दे दिया। तो आंसर क्या हो जाएगा, डिफरेंट ही आपका हो जाएगा। जो इन्होंने यहाँ पर भी सारे ऑप्शन तक नहीं बदले हैं, तो डिफरेंट आपका ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। एक भी क्वेश्चन अभी तक बाहर से नहीं आया है। अगला देखते हैं, लैंग्वेज लर्निंग स्टार्ट्स फ्रॉम। कितनी बार मैंने बताया, मैराथन में भी बताया, एल एस आर डब्ल्यू, ये क्रम याद कर लीजिए, हर साल एक क्वेश्चन पूछता है ये फोर्थ सेमेस्टर में। लिसनिंग, स्पीकिंग, रीडिंग, राइटिंग। सबसे पहले क्या आता है, एल आता है, एल मतलब लिसनिंग आता है, ये सही हो जाएगा। और ये क्वेश्चन भी आपका रिपीटेड है, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ इसका भी स्क्रीनशॉट, ये देखिए इसी वीडियो का ही है, और इसमें देखिए लैंग्वेज लर्निंग स्टार्ट फ्रॉम करके लिखा ना एल एस आर डब्ल्यू, ये देखिए लिसनिंग आंसर टिक लगा हुआ है, सेम वही क्वेश्चन है, मतलब एज इट इज उठा करके वही रख दिया है। चलिए अब बढ़ते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न की तरफ। वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में सबसे पहला क्वेश्चन छठा नंबर, प्रपोजिशन आपसे पूछी गई है, we are dash the way to your home. Preposition में यहाँ पर ऑन द वे हो जाएगा, द वे के साथ ऑन ही तो यूज होता है। We are on the way to your home. अगला क्वेश्चन पूछा गया है, correct the following sentence, work hard hard lest you may fail. Same question ये हम तो अभी कराई थी, दो हफ्ता पहले ही हमने इसी फोर्थ सेमेस्टर दिसंबर 2022 एग्जाम के लिए पवन सीरीज के इंग्लिश वन लाइनर मैराथन के रूप में कराई थी, और इसी में से ही आप देखेंगे सेम वही क्वेश्चन 2019 में भी आया था। प्रीवियस ईयर इनको बड़ा प्यारा है इंग्लिश बनाने वाले ने सेम वही क्वेश्चन उठा कर रख दिया। देखिए लिखा है ना, walk carefully lest you may fail, तो क्या सही हो जाएगा, मे का क्या हो गया, शुड हो गया है, बाकी सब वैसे का वैसा ही है। इसी का ही आपको स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ पर दिखाया है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, मे की जगह करेक्ट करना था ना, तो मे की जगह यहाँ पर कट करके आपका शुड जो आप यहाँ पर देख रहे हैं वो आ जाएगा। तो लिख देते हैं यहाँ पर S H O U L D, should. आठवां देखते हैं, अगला सेंटेंस देखते हैं, change the following sentence into interrogative sentence, everybody wishes to be happy. Same ऐसा ही सेंटेंस देखिए कराया था इसी दो हफ्ते वाली पहले वाला ही वीडियो का स्क्रीनशॉट है, जिसमें वन लाइनर मैराथन में एक सेंटेंस कराया था। ये देखिए, change the following assertive sentence into interrogative sentence. Sentence क्या है, everybody likes to become great. यहाँ पर सेंटेंस को थोड़ा सा बदला इन्होंने, everybody wishes to be happy. तो everybody wishes to be happy मतलब है कि हर व्यक्ति चाहता है कि वो खुश रहे, और ये आपका सेंटेंस में बनेगा इसको पहना बनाने से पहले मैं आपको दोनों तरीके के सेंटेंस का कंपैरिजन करके समझा रहा हूँ कि कैसे बनेगा। यहाँ पर जो हमने कराया था उसमें कराया था everybody likes to become great, कि हर व्यक्ति चाहता है कि वो जो है वो ग्रेट बने। तो इसका हमने इंट्रोगेटिव कैसे बनाया कि who does not like to become great, कि कौन महान बनना नहीं चाहता। सेम अगर आप इसको हिंदी में ऐसे ही बनाएं everybody wishes to be happy, तो कौन खुश रहना नहीं चाहता। हिंदी में समझ में आया आपको कैसे बनेगा। अब इसी को ही आप इंग्लिश में कन्वर्ट करिए कि who does not, यहाँ लिख देते हैं कैसे बन सकता है, who does not wish to be happy. इस तरीके से आप इसे बना सकते हैं जिस प्रकार का हमने सेंटेंस कराया था। सेम वैसा ही बेस्ड ये सेंटेंस था। इसी पर बेस्ड एक और मैं सेंटेंस दिखाता हूँ जो अपोजिट टर्म करके आप यहाँ पर देख रहे हैं। क्लास एट्थ का क्वेश्चन है कि who does not wishes to be rich. ये एक्चुअल में इंट्रोगेटिव में दिया गया है और आपसे पूछा गया कौन सा असर्टिव में होगा। आंसर नीचे देखेंगे सी वाला सही है, सी वाला मतलब everybody wishes to be rich. Same ऐसे सेंटेंस है, यहाँ भी देखिए यही था, एवरीबडी सही सेंटेंस है, everybody wishes to be happy, और यहाँ पर क्या था, everybody wishes to be rich. तो सेम सेंटेंस है, तो इसमें जो क्वेश्चन में बनाएंगे ना सेम देखिए ऐसा ही है, who does not wishes to be rich. Sentence इसी तरीके से दे रखा है, who does not wishes to be rich, तो इसी टाइप से बनेगा। आंसर में था everybody wishes to be rich, यहाँ पर भी same everybody wishes to be happy, तो बनेगा कैसे, who does not wish to be happy. तो थोड़ा सा कंफर्मेशन के लिए मैंने आपको एक और टाइप का सेंटेंस दिखा दिया। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है आपसे पास्ट इंडेफिनिट टेंस में बदलना है सेंटेंस को। सेंटेंस है I draw a beautiful painting. तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में सेकंड फॉर्म लगती है। अब यहाँ पर किसकी सेकंड फॉर्म लगेगी, ड्रॉ की सेकंड फॉर्म लगेगी। और ड्रॉ की सेकंड फॉर्म क्या होती है, तो ड्रू होती है, डी आर ई डब्ल्यू। यानी सेंटेंस में आपका यहाँ पर केवल डी आर ई डब्ल्यू हो जाएगा। थर्ड फॉर्म जो होती है इसकी वो ड्रॉन होती है, डी आर ए डब्ल्यू एन, तो वो नहीं यूज होगी, सेकंड फॉर्म यूज होती है। तो सेंटेंस आपका क्या बन जाएगा, I drew a beautiful painting, ऐसे करके आपका बन जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया write any two merits of direct method. ये तो हमने मैराथन में भी बताया था कि डायरेक्ट मेथड क्या, जितने भी मेथड हैं स्टार्टिंग वाले उनमें से एक ना एक क्वेश्चन आता है। तो एक पॉइंट तो आप इसमें यही लिख सकते थे कि in, in this method sentence is the unit of method, merits लिखनी थी ना। और तो सबसे पहला पॉइंट तो मेन आपका यूनिट से ही रिलेटेड हो जाता है। दूसरा पॉइंट आप लिख सकते थे कि words taught in the related situation leave everlasting impression on the mind of the students, यानी कि जो भी इसमें पढ़ाया जाता है ना, प्रभावी किस प्रकार से छात्रों पर होता है उसको संदर्भ में लिख सकते थे। एक पॉइंट आप लिख सकते थे कि नेचुरल मेथड होता है क्योंकि इसमें लिसनिंग और स्पीकिंग पर मेन फोकस किया जाता है, मतलब ये पॉइंट आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते थे।
लास्ट अति लघु प्रश्न था, combine the following sentence into complex sentence. ये भी same as it is sentence हमने टॉपिक वाइज में इसी में कराया था। देखिए क्लास में सिंपल कॉम्प्लेक्स वाला जो टॉपिक कराया था ना दो हफ्ते पहले, हमने दस वीडियो, दस या ग्यारह पता नहीं कितने थे, शायद ग्यारह बारह कुछ थे, उसमें सभी टॉपिक वाइज एक एक चीजें कराई थी। उसी में सिंपल कॉम्प्लेक्स में देखेंगे सेम यही सेंटेंस कराया था, ही लिव समवेयर, और सेंटेंस वही है, he live somewhere, I do not know it, I do not know it यहाँ भी है, I do not know it यहाँ भी है, और ये भी देखेंगे तो 2016 फोर्थ सेमेस्टर में आया होगा। और सेंटेंस क्या बनेगा, सेंटेंस बनेगा I do not know where he lives, ये इस तरीके से बनेगा। कॉम्प्लेक्स में ही बनाना था ना, देख लीजिए कॉम्प्लेक्स में बनाना था, और यहाँ पर भी देखिए तो कॉम्प्लेक्स लिखा हुआ है, यानी सेंटेंस क्या बन जाएगा, I do not know where he lives, तो इस तरीके से हो जाएगा। तो अभी तक मैंने जितने भी क्वेश्चन देखे मुझे नहीं लगता इसमें से कोई भी ऐसा क्वेश्चन होगा जो आप गलत करके आए होंगे। चलिए अब बढ़ते हैं शॉर्ट टाइप क्वेश्चनों की तरफ। वीडियो लाइक शेयर जरूर करते रहिएगा और लोग भी आपके माध्यम से जुड़ते रहें। तो बारह नंबर प्रश्न है, write a letter to the editor of a newspaper. देखिए ये इन्होंने लेटर लिखने को लेकर के कहा है कि फ्रिक्वेंटली ब्रेकडाउन होता है वाटर सप्लाई की, दो नंबर में आया है। हमने मैराथन क्लास में आपको जो लेटर कराया था, देख लीजिए मैराथन क्लास का स्क्रीनशॉट है, वो हमने कराया था write a letter to the health officer complaining about. यहाँ पर भी हमने कंप्लेनिंग कराई थी, पर से रिलेटेड क्या है यहाँ पर टॉपिक कि जो कंडीशन है हमारे एरिया की वो बहुत खराब है, उसको लेकर के टॉपिक देखिए मिलता जुलता कितना है। यहाँ पर भी आप किसकी लेकर के, कंप्लेन को लेकर के ही तो कह रहे हैं कि वहां पर वाटर सप्लाई के कंप्लेन है, पर ये लेटर जो है आप एडिटर को लिख रहे हैं, न्यूज़पेपर के एडिटर्स को, तो वहां पर के अकॉर्डिंग आप बस चीजों को थोड़ा बहुत बदल लेते हैं इन्हीं इसी के अकॉर्डिंग, जैसे टू the health officer करके है तो यहाँ पर आप इस तरीके का फॉर्मेट मैंने दिखाया था, थ्योरी आपको दिखाई थी, फेथफुली एक्स वाई जेड करके लिख सकते थे। अगला है write a paragraph of importance of English. इससे मिलता जुलता भी देखेंगे तो आप मैराथन में हमने कराया था, दूसरा टॉपिक था हमने कराया था, देखिए इसी मैराथन का स्क्रीनशॉट हमने कराया था इंपॉर्टेंस ऑफ मॉर्निंग वॉक। तरीका आपको समझा दिया था, मैंने कहा था वही नहीं आ सकता, यह है कि हम तरीका आपको समझा दे रहे हैं कैसे कैसे लिखना है, बस इसी के अकॉर्डिंग आप लिख सकते थे। तो आपके में इंपॉर्टेंस ऑफ इंग्लिश करके आया था, तो इंग्लिश के तो बहुत से इंपॉर्टेंस हैं, आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते थे। चौदह नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है change the following sentence into passive voice. पहला सेंटेंस है the children have made the box. अब देखिए एक्टिव से पैसिव वॉइस अलग से टॉपिक वॉइस में हमने देखा था, अब कैसे बनाने का रूल था बताया था। सबसे पहले सेंटेंस पहचानिए, हैज have लगा हुआ है यानी कि ये सेंटेंस आपका प्रेजेंट परफेक्ट का है। प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस पहचाना तो बदलेगा कैसे, सबसे पहले जो ऑब्जेक्ट आ रहा है वो सब्जेक्ट बन जाएगा, तो the box सबसे आगे यहाँ पर जो है वो आपका आ जाएगा। क्लियर है? The box के बाद हैज have के साथ यहाँ पर हैव लगा दीजिए, the box have हो जाएगा क्योंकि प्लूरल फॉर्म ही रखेंगे, हैव हो गया। उसके बाद आपका क्या लगता है, बीन लगता है, क्योंकि यहाँ पर हैव के साथ थर्ड फॉर्म होती है तो किसमें बदल जाती है, have been में बदल जाती है। तो the box have been उसके बाद मेड आ जाएगा कि ये तो ऑलरेडी आपका यहाँ पर ऐसे ही रहेगा और थर्ड फॉर्म में आता ही है तो मेड ही रहेगा थर्ड फॉर्म में। मेड के बाद फिर उसके बाद आपका बाई से सेंटेंस आगे का जुड़ जाएगा, बाई और बाकी आपका जो सब्जेक्ट है the children वो यहाँ पर आ जाएगा, बाई the children. इस तरीके से सेंटेंस आपका बनना चाहिए, तो आंसर आपका यही हो जाएगा। देखिए एक ही इंग्लिश का क्या रूल रेगुलेशन है कि एक ही सेंटेंस को आप और भी अलग-अलग तरीकों से बना सकते हैं। तो यदि आपको लगता है किसी भी जो भी ऊपर अभी तक हमने देखे हैं कि आपने इस और तरीके से बनाया तो कमेंट में आप बता सकते हैं, कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं। ये सेंटेंस का टाइप बताया था कि जब आपका सेंटेंस, अगला जो सेंटेंस है close the door at once, जब आपका सेंटेंस जो होता है वो इंपरेटिव होता है, ये इंपरेटिव सेंटेंस है, उस कंडीशन में आप शुरुआत करते हैं लेट से। तो लेट से इस सेंटेंस को आप बनाएंगे, लेट से अगर बनाएंगे तो लेट के बाद क्या लाएंगे, ऑब्जेक्ट लाएंगे। तो लेट ऑब्जेक्ट क्या लाएंगे, the door लाएंगे, तो लेट the door आपका यहाँ पर आएगा। उसके बाद आपका बी आ जाएगा, तो बी आ जाएगा। उसके बाद आपका पास्ट पार्टिसिपल जो होगा वो आ जाएगा, प्लस मैंने क्यों लगा दिया, let the door be closed आएगा एट वंस करके, लास्ट में वाला जो है वो यहाँ पर आ जाएगा क्लोज्ड एट वंस, ऐसे करके इस सेंटेंस को आप बना सकते हैं, let the door be closed at once. बढ़ते हैं पंद्रह नंबर प्रश्न की तरफ। पंद्रह नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है fill in the blanks with correct conjunction. अब यहाँ पर कंजंक्शन, ये पहला जो कंजंक्शन आया है, अगला प्रश्न था कंजंक्शन, अलग से कंजंक्शन हमने पढ़ाई थी आपको टॉपिक वाइज में। देखिए ये टॉपिक वाइज में बारह दिन पहले कंजंक्शन पढ़ाया था, जिसमें से ही सेम आपको जो कंडीशन पढ़ाई थी हमने कि जब कंडीशन या शर्त वाले क्वेश्चन आते हैं वहां पर दो चीजें होती हैं, इफ और अनलेस का यूज। If का यूज जो होता है वो पॉजिटिव के लिए होता है, पॉजिटिव सेंटेंस या पॉजिटिव अर्थ को दर्शाने के लिए, और अनलेस का यूज निगेटिव। सेंटेंस क्या कह रहा है, dash you do not work hard you can not pass. Clear, इन्होंने do not word he use कर लिया, मतलब आपको सेंस लगाना ही नहीं है। जब निगेटिव सेंस यूज हो गया है तो सीधे सीधे आपको क्या बताया मैंने, अनलेस का यूज जो है आपका होगा। बहुत से हमने तो एग्जाम्पल भी प्रैक्टिस किए थे, जैसे ये था you will pass dash you work hard, तो यहाँ पर if use होगा क्योंकि ये पॉजिटिव सेंस दे रहा है। तो आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, अनलेस यूज होगा। इफ और अनलेस दो ही ऐसे हैं जो यहाँ पर यूज हो सकते थे, तो इफ या अनलेस में अनलेस यूज होना चाहिए। समझा मैंने आपको टॉपिक वाइज में दिया था। अगला सेंटेंस था he speaks dash English dash Hindi. अब देखिए यहाँ पर बहुत से फिल इन the blanks भरे जा सकते हैं। हमने इसी कंजंक्शन वाली क्लास में आपको थोड़ा सा और स्क्रीनशॉट दिखाते हैं। देखिए ये इसी का ही स्क्रीनशॉट है कंजंक्शन का।
बताया था आइदर के साथ और यूज होता है, नाइदर के साथ नॉर यूज होता है, नॉट ओनली के साथ बट ऑल्सो यूज होता है। इनमें से कोई आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं, इसीलिए मैं आपको दिखा रहा हूं। और कंजंक्शन का भी यही स्क्रीनशॉट है जिसमें मैंने बताया था कि बोथ के साथ एंड यूज होता है। क्लियर है? अब यहां पर आप भर क्या सकते थे, ही स्पीक्स बोथ, बोथ भर सकेंगे और बोथ के साथ क्या यूज होगा, एंड यूज होगा, यानी he speaks both English and Hindi. Sentence बिल्कुल सही है कि वो इंग्लिश और हिंदी दोनों बोलता है, बस आपको ध्यान ये रखना था कि अगर आप यहां पर बोथ लिख रहे हैं तो यहां पर एंड आना चाहिए, क्योंकि बोथ जो है वो एंड को फॉलो करता है। एक सेंटेंस ऐसे बनाया जा सकता है, इसी सेंटेंस को बनाया जा सकता है आइदर और से। यहां पर आप अगर आइदर लिख देंगे तो यहां पर क्या आना चाहिए, और आना चाहिए कि ही स्पीक्स आइदर इंग्लिश और हिंदी, मतलब वो इनमें से कोई एक भाषा बोलता है, इस संदर्भ में इसका अर्थ निकल जाएगा। सेंटेंस गलत नहीं होगा, केवल अर्थ बदल जाएगा। इसी प्रकार नाइदर नॉर से भी आपका यहाँ पर नाइदर अगर आप लिखेंगे, नॉर लिखेंगे तो भी सेंटेंस बिल्कुल सही है। और एक और यहाँ पर बन सकता है नॉट ओनली बट ऑल्सो से कि he speaks not only English but also Hindi, यानी कि केवल वो इंग्लिश ही नहीं बोलता है, वो हिंदी भी बोलता है, तो उस तरीके से भी सेंटेंस आपका सही होगा। तो इसमें मैंने चारों पैटर्न बता दिए जो मेन मेन हो सकते थे, और एक पैटर्न और इसमें आ सकता है, वो इसी का एक और स्क्रीनशॉट है, कंजंक्शन का ही देखिए है स्क्रीनशॉट। इसमें मैंने वेदर के साथ बताया था और यूज होता है, वेदर के साथ और भी आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं कि ही स्पीक्स वेदर इंग्लिश और हिंदी, ये भी आपका एक मीनिंगफुल अर्थ दे रहा है। तो वेदर और बोथ एंड आइदर और नाइदर नॉर, जितने मैंने बताए वो सब यहाँ यूज हो सकते हैं। आपने क्या लिखा था कमेंट में जरूर बताइएगा, क्योंकि इन्होंने दो फिल इन द ब्लैंक्स दे दिए ना, इसलिए इतने सारे यहाँ पर आंसर आ सकते हैं। सोलह प्रश्न देखते हैं कि change the following sentence into indirect speech. He said I have finished the work. तो सबसे पहले सब्जेक्ट आपका सी है, तो सी का तो ऑलरेडी सी रहेगा, सी हमने लिख दिया। यहां पर सेड है, टू अगर लगा होता, सेड टू टोल्ड में चेंज होता है, केवल सेड नहीं चेंज होता है, तो सेड का सेड ऑलरेडी ऐसे ही रहेगा। कॉमा इन्वर्टेड कॉमा हट करके यहां पर दैट आ जाएगा। I have finished the work, अब यहां पर जो हैव, देखिए जो आई है ये आपका चेंज हो जाएगा सी के अकॉर्डिंग, तो सी में ही आप बदल सकते हैं, तो यहां पर हम सी लिख देते हैं। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैव है, किसमें चेंज हो जाती है, हैड में चेंज हो जाती है, तो एच ए डी हैड यहाँ आ जाएगी। फिनिश्ड द वर्क जो होगा ये तो ऐसे ही आ जाएगा, तो आगे का तो सेंटेंस आपका फिनिश्ड ऐसे ही रहेगा, द वर्क भी आपका ऐसे ही रहेगा। अगला sentence, he said to me you may go, तो इस सेंटेंस को हम बना सकते हैं he said to me you may go में ही तो आपका ऐसे ही रहेगा, सेड टू है तो टोल्ड में चेंज हो जाएगा।
He told और मी आपका आ जाएगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा जो है इसकी जगह आप दैट लिख दीजिए। You may गो है तो यू जो है ये आपका आई में बदल जाएगा और मे गो का मे आपका माइट में बदलता है, M I G H T, और गो जो है ये आपका ऐसे ही रहेगा, I might go, इस तरीके से सेंटेंस बन जाएगा। अगला क्वेश्चन 17 है, what are the objective of teaching prose, तो थ्योरी है, लिख सकते थे। लास्ट में देखिए इन्होंने मेन कैरेक्टरिस्टिक जो है वो ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड के पूछे थे, तो ये भी आप लिख सकते थे क्योंकि पूरा ग्रामर ट्रांसलेशन मेथड हमने बहुत डिटेल में आपको मैराथन क्लास में बताया था। तो ये था हमारा पूरा पेपर का सॉल्यूशन। कितने क्या नंबर आपके आए, टोटल के में से कितने सही रहे, अपना स्कोर अवश्य कमेंट में बताइएगा। वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।